बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ Sana Jehangir और आज मैं बना रही हूँ kadhi pakora बना रही हूँ और उसके लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए मैं आपको बताती जाऊँगी। ये दही है, एक किलो दही है और इसमें चार टेबल स्पून भरकर बेसन जाएगा, ठीक है। और ये देखें लहसुन का पेस्ट है क्वार्टर टीस्पून, ये फुल ग्राइंड किया हुआ बिल्कुल स्मूथ पेस्ट इसका बनाएगा। और ये है वन टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, क्वार्टर टीस्पून नमक और क्वार्टर टीस्पून हल्दी। नमक बहुत थोड़ा सा रखिएगा क्योंकि जो दही है पकती जाएगी तो वो खुद ही खुद खट्टी होती जाती है। तो सबसे पहले हम मिक्सर में सारी चीज़ें मिक्स करेंगे। सबसे पहले मैं दही डाल रही हूँ वन के जी पूरा दही जाएगा, सारी चीज़ें इसमें मिक्स करेंगे। नमक जो है बहुत ध्यान से डालिएगा क्योंकि ज़्यादा नमक फिर खट्टा कर देता है दही को। तो नमक मैं इसमें बहुत थोड़ा सा डालूंगी, ठीक है। मैं देखें इतना थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ, क्वार्टर टी स्पून से भी शायद कम होगा ये तो। अब इसमें लाल मिर्च का पाउडर वन टीस्पून, ये आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से। और हल्दी जो है वो भी क्वार्टर टीस्पून, लहसुन का पेस्ट अब डलेगा इसमें, वो भी क्वार्टर टीस्पून, वो फुल फाइनली ग्राइंड किया हुआ स्मूथ पेस्ट होना चाहिए, ठीक है। अब इसमें दो कप मैं पानी डाल रही हूँ, full two cups of water, एक कप, अब ये दूसरा कप। अब इसको हमें अच्छे तरीके से मिक्स करना है, ठीक है। बेसन अभी बाद में मिक्स करेंगे, अभी पहले हम ये मसाले ही मिक्स कर रहे हैं क्योंकि लहसुन जो है ना वो बहुत अच्छे तरीके से मिक्स होना चाहिए, है तो बहुत थोड़ा सा मगर बहुत अच्छे तरीके से मिक्स हो इसमें। अब आप ये देखें, वन टाइम हमने मसाले मिक्स किए हैं, अब हम इसमें बेसन मिक्स करेंगे। बेसन फोर टेबल स्पून मैंने आपको बताया था, फुल भरे हुए होंगे, हीप्ड होंगे। दो, ये तीन और अब चार, ये चार, ठीक है। अब इनको दोबारा हम मिक्स कर लेते हैं। इसको बहुत अच्छे तरीके से मिक्स करिएगा, बेसन बहुत अच्छा मिक्स होना चाहिए। अब ये सारी की सारी चीज़ें जो है, सारा जो बना है मिक्सचर, अब हम देगची में डालेंगे।
पूरा मिक्सचर जो है, ये मिक्सचर अभी थिक है। मैंने अभी पहले दो कप पानी डाला था और अभी इसमें और भी पानी जाएगा, क्योंकि अभी इसको हमें पकाना है काफ़ी देर तक। तो अभी इसमें मैं तीन कप और पानी डालूँगी, ठीक है? टोटल फाइव कप्स वन के जी में, वन के जी दही में, ठीक है? अब ये एक कप पानी गया, ये दूसरा कप और अब ये ये तीसरा कप, ठीक है? अब इसको हमें एक घंटे तक पकाते रहना है बहुत ही स्लो आंच पे। और इसको जो है ना, आपके पास वुडन स्पून हो ऐसी तो उससे आप बनाएं, क्योंकि सब कहते हैं वुडन स्पून से बहुत ही अच्छा बनता है और वाकई वुडन स्पून से अच्छा बनता है। तो आप इसको स्लो आंच पे पकाते रहें, आते जाते आप इसको चलाते रहें, चलाना नहीं भूलिएगा ताकि ये चिपकेगी नहीं नीचे से बेसन जो है। अब ये देखें, मैं आपको एक घंटे बाद दिखा रही हूँ पूरा। देखें दही में जो ऑयल था गोल्डन गोल्डन कितना ब्यूटीफुली ऊपर आ गया है। ये देखें कितना अच्छा सा आ गया है, खुद ब खुद ये ऑयल इसमें से आ गया है, गोल्डन गोल्डन कलर का। देखें अब जब तक ये थोड़ा सा और बॉयल होता है, हम जो है इसके पकौड़ों का मसाला बना लेते हैं, ठीक है? जब तक ये थोड़ा सा और बॉयल हो, मैंने सारे जैसे पकौड़े बनते हैं वैसे ही बनेंगे। प्याज डाली है, थोड़ी सी छोटे छोटे पीसेस में काट ली थी, और ये हरा धनिया, हरी मिर्चें, हरी मिर्चें मैंने तीन ले ली थी, वो काट ली थी और वो भी है। अब इसमें मैं मसाले डालूंगी, सारे पाउडर वाले जो होते हैं वो सारे। लाल मिर्च पाउडर वन टीस्पून और नमक हाफ टी स्पून, आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और धनिया पाउडर हाफ टी स्पून और ज़ीरा जो है सफ़ेद ज़ीरा, वो ज़रा अच्छे क्वांटिटी में डालें। मैंने वन टीस्पून डाला है, थोड़ा सा और भी डाल देती हूँ इसमें, ठीक है। और अब इसमें हम इसमें जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है आ, मीठा सोडा, जो खाने वाला सोडा होता है ना, वो एक चुटकी ज़रूर डालिएगा। ये देखें छोटी सी, बिल्कुल एक चुटकी डालनी है। अब इसमें हम पानी डाल के इसको मिक्स करके मसाला बना के रख देते हैं। ये देखें मसाला बन गया है, मगर हमें इसको फ़ौरन नहीं बनाना है। इसको मसाला बना के और इसको थोड़ा सा रेस्ट देंगे। हम इसको 10 मिनट तक रख देंगे ढांप के। जब तक ये 10 मिनट तक रखा रहे, हम जो है कढ़ी का तड़का तैयार कर लेते हैं। कढ़ी जो बन चुकी थी मैंने आपको दिखाई है। अब इसमें तड़का तैयार कर रहे हैं। तो इसमें मैंने दो जो है ऑयल डाल दिया है मैंने, और उसमें छः से सात मैंने साबुत लाल मिर्च और एक टीस्पून फुल सफ़ेद ज़ीरा डाला है, और तेल जो है ना दो सर्विंग स्पून था, ठीक है। और अब आप देखें कि इसको जो तड़का तैयार करते हैं, जैसे दाल का करते हैं ना, तो जो सफ़ेद ज़ीरा होता है थोड़ा थोड़ा सा ब्राउन होता है, इसमें काफ़ी हमें ज़्यादा पकाना है। और देखें धीमी आंच पे ये पकता रहेगा थोड़ा सा तड़का, और इसकी लाल मिर्च भी पकती रहेगी। अब आप देखें कितना डार्क किया था, ये देखें मैंने सफ़ेद ज़ीरा को कितना डार्क डार्क सा मैंने इसको पकाया। और उसमें मैंने थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च भी स्प्रिंकल कर दी है कढ़ी के ऊपर। अब सिर्फ इसमें पकोड़े जाएंगे। ये देखें पकोड़े मेरे बन रहे हैं और जैसे ही ये गोल्डन गोल्डन हो जाएंगे तो हम उसमें कढ़ी में मिक्स कर देंगे, ठीक है। चलें अब इसको कढ़ी में मिक्स करते हैं। ये सारे पकोड़े मैं इसमें कढ़ी में मिक्स करके और उसी वक्त सर्व नहीं करेंगे, टेन मिनट्स ढाँप के रख देंगे, ठीक है। दस मिनट बाद आप इसको सर्व कर लें, क्योंकि पकोड़े भी थोड़े से सॉफ्ट हो जाते हैं, उसी वक्त भी सर्व कर सकते हैं। और मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। Thank you so much for watching my video. खुदा हाफिज़।